बरसात का मौसम हो यानी कि वर्षा ऋतु हो और बाल ना टूटे, ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है। Hello everyone, welcome to Upasana ki Duniya. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब बहुत अच्छे हैं, सबकी लाइफ बहुत अमेजिंग चल रही है। समझ तो आप लोग गए ही होंगे कि बाल, यार कितनी टेंशन हो जाती है जब नहाते टाइम ना बालों के गुच्छे निकलते हैं और स्कैल्प विजिबल होना स्टार्ट हो जाता है। मतलब आज के टाइम में तो यंग जनरेशन भी ये इशू बहुत ज़्यादा फेस कर रही है। हार्मोनल इशू है, थायराइड की वजह से है, पीसीओएस की वजह से है, there are so many factor जिनकी वजह से कंटिन्यू Hairfall रहता है। तरह तरह के हम लोग ट्रीटमेंट लेते हैं, ऑयल यूज़ करते हैं, शैम्पू यूज़ करते हैं, फिर भी हमें रिजल्ट नहीं मिलता और एक टाइम पे आके हम लोग बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। तो आज मैं बताने वाली हूँ how to reduce और we can say जो बिल्कुल इनिशियल फेज में है, how to stop your hair fall just in 72 hours, यानी कि तीन दिन में आप अपने Hairfall को कैसे रिड्यूस कर सकते हो या कंप्लीटली स्टॉप कर सकते हो, totally depend upon the absorption of your scalp. तो आज की रेमेडी बहुत सिंपल होने वाली है। छोटे-छोटे तीन दिन का रूटीन है जो आपको फॉलो करना है और एक छोटी सी रेमेडी आपको फॉलो करनी है। नींबू, नींबू पानी बड़ा अच्छा लगता है, शिकंजी जिसे बोलते हैं, वेट लूज में हेल्प करता है, रिच इन विटामिन सी है, हमारी स्किन को नरिश करता है, डैंड्रफ को रिड्यूस करता है। बट नींबू साथ साथ में हमारी जो रूट्स हैं, हेयर की रूट्स जो हैं, फॉलिकल्स, उसको भी रिपेयर करता है, हील करता है और स्ट्रॉन्ग करता है। तो बहुत ही सिंपल रेमेडी है, आपको एक सिंपल प्रोसेस को फॉलो करना है। जब भी आपके पास तीन दिन हो, आपको लगता है कि आप फॉलो कर सकते हो, आपको कंटिन्यू थ्री डेज करना है, इसमें आप ब्रेक नहीं ले सकते। सबसे पहले हम लेंगे, बहुत ही सिंपल सा प्रोसीजर है, कोकोनट ऑयल पैराशूट का आपको लेना है, दूसरा नहीं करना है कोई भी यूज़। और आपने एक जो है कटोरी में जितना लगता है कि आप अपने बालों में यूज़ कर सकते हैं, आपने कोकोनट ऑयल लेना है। इस ऑयल में उसके बाद आपको क्या करना है, इतने साइज़ का नींबू लेना है। तो जितना कोकोनट ऑयल की आपको रिक्वायरमेंट है आप उतना डालोगे। सपोज आपको लगता है कि मेरे लिए चार चम्मच ज़रूरी है तो आपको चार चम्मच डालना है। उसमें जो है आपको वन थर्ड पोर्शन जो है वो नींबू का रस डालना है, फ्रेश लेमन जूस, ठीक है। और जैसे आपने अभी ये ऑयल बनाया, मानो आपको लगता है कि चार चम्मच ये थे तो आपने ऑलमोस्ट 1.5 स्पून जो है आपने लेमन जूस ऐड किया और अच्छे से अपने स्कैल्प पे मसाज करनी है प्रॉपरली रूट्स में, ठीक है। फॉर एन एग्जाम्पल कि हम स्टार्ट करते हैं फ्राइडे को, ठीक है, जैसे ये वीकेंड आ रहा है, second Saturday Sunday, Friday morning आपने जो है ये ऑयल इस तरह से बना के अपने स्कैल्प में मालिश करनी है। उसके बाद आपने हेयर वॉश नहीं करने हैं।
इवनिंग में फिर से आप कोकोनट ऑयल लोगे और उसमें लेमन जूस ऐड करोगे और फिर से अपने बालों पे मसाज करोगे जितना आपको लगता है कि रिक्वायर्ड है। सपोज मॉर्निंग का ऑयल लगा हुआ है, अब आपको लगता है कि कम में भी गुजारा होगा तो आप दो स्पून डाल लो, फिर उसमें आपको लेमन ऐड करना है और मसाज करनी है। देन सैटरडे मॉर्निंग उठ के आपको सेम प्रोसेस रिपीट करना है। सैटरडे सोने से पहले भी सेम प्रोसेस रिपीट करना है। Sunday morning, Sunday evening 72 hour आपके कंप्लीट हो गए। एंड then मंडे मॉर्निंग जब भी आपको जाना है आप शैम्पू से अपने बालों को धो लीजिए। आपको एक मैजिकल चेंज वहां पे फील होगा और आपको लगेगा यार वाकई में बहत्तर घंटे में एक ये तो कमाल हो गया। और आप इस रेमेडी को रिपीट कर सकते हैं एन नंबर ऑफ टाइम। मानो इस वीकेंड किया, नेक्स्ट वीकेंड, नेक्स्ट वीकेंड, जब तक आप लोगों को लगता है कि कम्प्लीटली रिड्यूस नहीं हुआ। यार फैक्टर बहुत सारे हैं, सपोज थायराइड की वजह से है, ये उसको कंट्रोल करेगा पर परमानेंट क्योर नहीं करेगा। रीजन क्योंकि हार्मोनल इम्बैलेंस है। पीसीओडी है तो आप उस पर काम करो, जो भी फैक्टर हैं। और जो लोग कहते हैं रीग्रोथ नहीं हो सकती, बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैम ऐसे दिखाते हैं कि स्कैल्प बहुत ज़्यादा विजिबल हो गया, यहाँ से यहाँ से पूरे बाल उड़ गए, वो इस रेमेडी को ट्राई करो और इसके साथ आप हमारा ट्रीटमेंट स्टार्ट करो। जो भी हमारे पेशेंट हैं, ठीक है, जिनको लगता है कि रिजल्ट बहुत स्लो है, कुछ पेशेंट ऐसे भी हैं जिनको दो महीने में इफेक्ट नहीं दिखा और कुछ ऐसे भी हैं जिनको एक वीक में विजिबल रिजल्ट है। उनमें क्या है, जनरली जब हम टू मंथ्स दे रहे हैं इफेक्ट नहीं आ रहा तो जनरली या तो विटामिन डी की डेफिशिएंसी है या कैल्शियम की। जो हमारी बोन है, अस्थि है, अस्थि जो है उसका मल जो होता है वो हमारे केश है, तो कैल्शियम अगर वहां पे लैक कर रहा है तो डेफिनेटली वहां पे भी Hairfall होगा। और इस टाइम पे हमारी जो यंग जनरेशन है, 80% जो लोग हैं अडल्ट है, अमंग यंगस्टर्स की अगर मैं बात करूं, they they all are suffering from hair fall, गंजे हो रहे हैं कम एज में। जैसे आप सोचिए कि छोटा बच्चा है, with the passage of time बाल ग्रो करते हैं, वैसे ही धीरे धीरे करके ग्रोथ आना स्टार्ट हो जाती है। एक मिथ बन गया कि सिर्फ विटामिन ई की डेफिशिएंसी से होता है, नहीं, हमारी बॉडी में zinc, magnesium, vitamin B twelve, vitamin D, vitamin K, हर चीज़ उतनी उचित मात्रा में ज़रूरी है। जब सब चीज़ें बैलेंस रहेंगी तभी तो यार हमारी बॉडी फिट रहेगी। तो 72 आवर कंटिन्यू आपको इस रेमेडी को फॉलो करना है और इसके साथ आपको डाइट में क्या लेना है तीन दिन के लिए, कोकोनट वाटर। दिन में एक बार आपको टेंडर कोकोनट वाटर लेना है, किसी भी टाइम आप ले सकते हैं। अगर आप एम्प्टी स्टमक ले सकते हैं तो सबसे बेस्ट है, अगर नहीं ले सकते तो आप इस रूटीन को फॉलो करो और दिन में किसी भी टाइम पे आप ले लो। दूसरी चीज, आपको जो है तीन दिन में जो है एक बार आपको पालक का सेवन करना है, किसी भी दिन कर लीजिए। एक बार आपको न्यूट्रीला का सेवन करना है और एक दिन आपको जो है मशरूम का सेवन करना है। आप एक एक दिन तीनों चीज जो है वो अपनी डाइट में ऐड करेंगे।
इसके साथ में अगर आपके पास आंवला अवेलेबल है, ठीक है, दिन में एक बार आपको एक कच्चा आंवला लेना है। बहत्तर घंटे का सिर्फ मैं रूटीन बता रही हूँ और आप बहत्तर घंटे फॉलो करके देखिएगा, आपको अपने आप चेंज दिखेगा। उसके बाद क्या है, नाभि। मैंने हमेशा बताया कि नाभि जो है ना वो हमारे पूरे शरीर में सारी बीमारियों को भी खींचेगी और तंदुरुस्त भी करेगी, पुष्टि भी करेगी। तो यही कोकोनट ऑयल लेके आपको अपनी नाभि में मसाज करनी है नहाने के बाद और सोने से पहले, ठीक है। ये तो हो गया आपका नॉर्मल रूटीन। इसके बाद अगर आपके पास वक्त है और आपको लगता है कि आप फॉलो कर सकते हो, तो रोज रात को सोने से पहले बादाम रोगन की एक एक बूंद लेके दोनों नाक में डालनी है और इस तरह से नाक को मसाज करनी है, इस तरह से, और फिर सो जाना है। बस 72 आवर में मिरेकल होगा। मैं इतना कहती हूँ, आप ना अपनी पहले की पिक्चर निकाल के रखना, जो बालों के आपके टूटते हैं उस खींच के रखना, और तीन दिन के बाद कंपैरिजन करना। कुछ लोगों का जिनको कुछ सालों से होगा, हो सकता है कि उन लोगों में इंस्टेंट इफेक्ट ना आए, बट आप दो वीक तीन वीक इसे फॉलो करोगे तो डेफिनेटली आपको वहां पे रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा। तो I hope कि ये रेमेडी अच्छी लगी हो। मुझे नहीं पता यार, कुछ पुरानी वीडियोस में ना, मतलब मैं खुद इस चीज़ को देख रही हूँ, मैं हमेशा मेरे जितने भी पेशेंट ओपीडी में आते हैं ना, आप लोग प्लीज़ कमेंट करके बताना, आज तक मेरा एक भी पेशेंट ये कंप्लेंट नहीं कर सकता कि मैम वक्त नहीं देते। दूसरा कि मैम लालची हैं कि कुछ भी अमाउंट हम लोग लेते हैं, ऐसा कभी भी नहीं है। हमारा अमाउंट स्टार्टिंग से लेके अब तक फिक्स है और वही अमाउंट है हर किसी पेशेंट के लिए। कम मैं कर सकती हूँ, ज़्यादा मैंने कभी नहीं लिया। लेकिन मुझे नहीं पता यार, देखिए आप लोग भी इतने टाइम से हमें जानते हैं, कुछ लोग जो हैं अननोन आईडी से हमारी हर वीडियो पे जो भी हमारा ट्रीटमेंट है उसको लेके बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी फैला रहे हैं। जब हम उनसे इन मतलब कमेंट में हम रिवर्ट करते हैं तो उसके बाद उनका कमेंट आना बंद हो जाता है। लेकिन उससे होता क्या है कि डिस्ट्रैक्शन होती है, जो हमारे पेशेंट्स हैं कहीं ना कहीं डाउट क्रिएट होता है। तो मेरा सिर्फ ये मानना है कि आप लोग अपनी सराउंडिंग में भी रहते हैं ना यार, आपको कभी ऊपर जाते कोई नहीं देख सकता। सिमिलर चीज़ हम लोग फेस कर रहे हैं, जैसे रिजल्ट अच्छे आते हैं वहाँ पे दस पॉजिटिव कमेंट है, किसी ना किसी को होता है, वो फिर नेगेटिव वो चीज़ करते हैं। तो मेरी सिर्फ आप लोगों से रिक्वेस्ट है, चाहे आप हमारी रेमेडी फॉलो करें, चाहे आप हमारा ट्रीटमेंट लें, किसी भी चीज़ को लेके, Hairfall है, पिगमेंटेशन है, मेलाज्मा है, पीसीओडी है, डिप्रेशन है, किसी भी चीज़ को लेके लें, लेकिन प्लीज़ आप नेगेटिविटी को अवॉइड करें। आप जो दस पॉजिटिव है ना, आप उसको सोचें, नेगेटिव चीज़ हमेशा वहाँ पे रहती है। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी और बहुत जल्दी हम होम मतलब पंचकर्मा के लिए होम सर्विस स्टार्ट करने वाले हैं। तो जो भी क्लाइंट्स इंटरेस्टेड है, अभी हम सर्वे कर रहे हैं वन मंथ के लिए, एटलीस्ट हमें पता चले कि कितने क्लाइंट्स इंटरेस्टेड है, सो that हम इसे इम्प्लीमेंट कर पाएँ। अगर आप में से भी कोई ऐसा है तो प्लीज़ आप लोग जो हैं हमें हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके ज़रूर बताएं, सो that उसके अकॉर्डिंगली हम पूरा प्लान कर पाएँ।
आप लोगों ने यार मुझे बहुत प्यार दिया है, कुछ समय से बहुत ज़्यादा डाउन चल रहा है चैनल, मुझे नहीं पता, बट प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। शेयर बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ अब आप लोग इतना सपोर्ट ज़रूर करना। आप लोगों ने मुझे बहुत प्यार दिया है, आगे भी इसी तरह से देते रहें। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रही हूँ, वैसे तो सबके घर में अवेलेबल होता है, फिर भी किसी के पास ना हो तो आप वहाँ से परचेज़ कर सकते हैं। आप लोगों ने Upasana Ki Duniya को बहुत प्यार दिया है, आगे भी इसी तरह से देते रहें। धन्यवाद।